हेलो स्टूडेंट्स, यदि आप MPPAT की काउंसलिंग करवाना चाहते हैं तो स्टूडेंट्स आप लोगों की फर्स्ट राउंड की जो काउंसलिंग है वो 27 दिसंबर से स्टार्ट हो चुकी है, जो स्टूडेंट्स आप लोगों की 8 दिसंबर तक चलेगी। इसके बीच में स्टूडेंट्स आपको काउंसलिंग करवा के कॉलेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए भी जाना होगा, तो आप किसी भी कॉलेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जा सकते हैं। तो आप स्टूडेंट्स नेट कैफे चले जाइए। नेट कैफे पर जाकर स्टूडेंट्स आप लोगों को क्रिप्स की वेबसाइट पर जाना होगा कुछ इस तरीके से। इसे स्टूडेंट्स आप क्लोज कर दीजिएगा। यहाँ पर स्टूडेंट्स जो भी नए बच्चे हैं तो वो new user click here for registration पर क्लिक करके नई आईडी और पासवर्ड बना लीजिएगा। और यदि स्टूडेंट्स जिन लोगों ने पीवीएफटी भी दिया था, MPPAT भी दिया है और दाहेद भी दिया है, तो वो अपनी पुरानी ही यूजर नेम और पासवर्ड को डालकर यहाँ पर साइन इन कर सकते हैं। नहीं तो स्टूडेंट्स आप लोगों को यहाँ पर जो है वो न्यू यूजर पर क्लिक करके अपना स्टूडेंट्स यूजर नेम और आईडी बनाना होगा। इसके बाद में स्टूडेंट्स जैसे ही आप यहाँ पर चले जाएंगे तो आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। काउंसलिंग में स्टूडेंट्स आप लोगों को साढ़े पांच सौ रुपए का खर्च आएगा। इसके लिए स्टूडेंट्स आप लोगों को सिर्फ अपना रोल नंबर और स्टूडेंट्स डेट ऑफ बर्थ लेकर जाना होगा, बाकी अभी कोई भी डॉक्यूमेंट्स लेकर आपको नहीं जाना है। इसके बाद में स्टूडेंट्स आप लोगों को Choice Filling करना होगा इस तरीके से, जो भी आप कॉलेज को प्रेफरेंस में देना चाहते हैं। सबसे पहले स्टूडेंट्स आपके मनपसंद जो भी कॉलेज हैं उसे स्टूडेंट्स आप लोग फ्री सीट में रख सकते हैं और पेमेंट सीट में रख सकते हैं। और स्टूडेंट्स हॉर्टिकल्चर के कॉलेज को आप सबसे लास्ट में रखिएगा, जो भी हॉर्टिकल्चर कॉलेज है उन्हें स्टूडेंट्स आप लोग यहाँ पर लास्ट में रख सकते हैं। फॉरेस्ट्री कॉलेज को भी आप यहाँ पर ले सकते हैं सबसे लास्ट में, या फॉरेस्ट्री आपको पहले चाहिए तो आप पहले नंबर पर रख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स इसका जो ब्रांच प्रेफरेंस है ये आप किसी से मत पूछिए, जहां पर आपको जाना है। जैसे कुछ लोग हैं, भाई हम सर इंदौर से हैं, उन्हें ग्वालियर नहीं जाना है, ठीक है, या जिन्हें स्टूडेंट्स रीवा मिला हुआ है लेकिन उन्हें रीवा चाहिए या और कोई भी कॉलेज चाहिए, तो जो भी कॉलेज आपको लेना है सबसे पहले आप उसी को प्रायोरिटी में रखिए, नंबर के हिसाब से नहीं, जहां आपको जाना है उस हिसाब से आप प्रायोरिटी सेट कर लीजिए। जो भी कॉलेज लेना चाहते हैं सभी कॉलेज को पहले आप चाहें तो फ्री में रख दीजिए, फिर सभी कॉलेज को स्टूडेंट्स आप पेमेंट में रख दीजिए, या स्टूडेंट्स आप payment free, payment free seat कर सकते हैं। तो मैं तो आपको यही सजेशन दूंगा स्टूडेंट्स कि सबसे पहले आप सभी कॉलेज को फ्री में रखिए, उसके बाद में स्टूडेंट्स सभी कॉलेज को पेमेंट में रखिए। लेकिन कुछ बच्चों को सर हमें जबलपुर ही चाहिए या हमें इंदौर ही चाहिए, सर हम रीवा से बाहर नहीं जा सकते, हम लड़कियां हैं, या हमें बालाघाट ही चाहिए, तो फिर जो कॉलेज आपको चाहिए उसको फ्री और उसी को आप पेमेंट में भर दीजिए। जैसे इनको ग्वालियर का ही चाहिए था तो उन्होंने पेमेंट में रख दिए और उसी को फ्री में रख दिए। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स आप कॉलेज की जो प्रायोरिटी है उसे क्या कर सकते हैं, अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। ये सिर्फ आपको ही पता है कि आपको कौन सा कॉलेज लेना है, तो जो भी कॉलेज आपको चाहिए स्टूडेंट्स आप उस हिसाब से क्या कर सकते हैं, यहाँ पर प्रायोरिटी रख सकते हैं। और सभी कॉलेज को स्टूडेंट्स आपको यहाँ पर भरना है, ऐसा नहीं कि सर दो तीन कॉलेज ही रख देते हैं ना बाकी नहीं रखते, ये गलती मत कीजिएगा। सभी कॉलेज को स्टूडेंट्स आप लोग यहाँ पर प्रायोरिटी में रखिएगा जो भी आप प्रेफरेंस देना चाहते हैं। तो I hope सभी लोगों को क्लियर हो गया होगा स्टूडेंट्स। आप लोगों को अभी फिलहाल कुछ लेकर नहीं जाना है, आप लोगों को स्टूडेंट्स केवल अपना जो रोल नंबर है, आपकी डेट ऑफ बर्थ हो गई, ठीक है, साढ़े पांच सौ रुपए आपको लगेंगे, एक मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, ये आपकी कंफर्म होना चाहिए, क्योंकि स्टूडेंट्स मोबाइल नंबर आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है, क्योंकि यही नंबर आप व्हाट्सअप नंबर दीजिएगा, क्योंकि स्टूडेंट्स कॉलेज में भी व्हाट्सअप ग्रुप में भी आपको ऐड किया जाएगा सिलेक्शन होने के बाद में। तो I hope सभी लोगों को समझ में आ गया है कि आप लोगों को किस तरीके से स्टूडेंट्स काउंसलिंग और अपना जो प्रेफरेंस देना है। तो मिलेंगे स्टूडेंट्स फिर ऐसी अपडेट के साथ में। और 2023 MPPAT के नए बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं, जो भी स्टूडेंट्स नए सिरे से कोचिंग करना चाहता है जरूर कांटेक्ट कीजिएगा। मिलेंगे फिर ऐसी अपडेट के साथ में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching this video, have a nice day.